नमस्कार। कुछ लोगों ने मुझसे पूछा कि जी मल क्या होता है और मल को क्या कहते हैं। मैं उन लोगों को कहना चाहूँगा कि मल संख्या का नाम है, मल संख्या को कहते हैं। ये मल वो वाला नहीं, कुश्ती वाला मल नहीं है, ये मल बोलते हैं संख्या को। और इसका भस्म भी तैयार होती है। इसका जो है भस्म औषधियों में इस्तेमाल किया जाता है, दवाइयों के निर्माण में इस्तेमाल किया जाता है। मगर आप इस भस्म को घर में मत बनाएं क्योंकि ये अच्छे से नहीं बनता है। कहीं ऊक चुक हो जाने पे ये जहर का काम करता है, बहुत बेकार जहर है। अगर मान लो उचित और ठीक ढंग से इसको बनाया जाए तो ये बहुत अमृत के काम भी आ जाता है। कहते हैं पुराने एक कहावत है कि एक किसी ने किसी से दुश्मनी निकालनी थी तो उसने क्या करा कि उसकी बारात में जो कॉफ़ी पीते ना हम, उस कॉफ़ी के अंदर संख्या डाल दिया। तो उस चक्कर में क्या हो गया, सारे के सारे उल्टी दस्त करते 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 परेशान हो गए और दिन प्रतिदिन दिन प्रतिदिन हालत गंभीर होती चलेगी। तो इसका इस्तेमाल कभी भी आप भस्म बना के मत करें। आप किसी कंपनी, जो आपको जिस कंपनी पे भी अच्छा विश्वास है उस कंपनी की भस्म ले, संख्या का भस्म आप इस्तेमाल तब कर सकते हैं। और इसका कितना इस्तेमाल किया जाता है मैं बताता हूँ। एक चुटकी के भी चार हिस्से बनाए जाते हैं। एक चुटकी अगर आपने उठाया है तो उसको आप तीले से, माचिस की तीली से चार टुकड़ों में बांट देंगे। तब इसका इस्तेमाल पान के पत्ते में और रख के ऊपर एक चम्मच शहद मिला के या गुलकंद मिला के तब इसका इस्तेमाल किया जाता है, या किसी अन्य औषधियों के शरबत में इसका इस्तेमाल किया जाता है, या मुरब्बों में, चटनी में मिला के इसका इस्तेमाल किया जाता है। मगर एक मान के चलिए कि एक रत्ती जिसे कहते हैं ना, उसके भी चार टुकड़े कर दिया जाता है, तब इसका इस्तेमाल चौथाई रत्ती के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है सुबह शाम। इसको ऐसे मत खाएं, ऐसे खाने से नुकसानदायक भी हो सकता है। मल का जो तेल इस्तेमाल किया जाता है वो नसें नाड़ियों को ताकत देने के लिए किया जाता है, वो मैं आपको अलग वीडियो में बताऊंगा। उसको मर्दाना ताकत के लिए भी और नसें नाड़ियों को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। कई लोग इसको मुनक्का का बीज, मुनक्का जानते हैं ना आप, किशमिश का बड़ा रूप होता है, उसको लेके उसमें से बीज निकाल के फेंक देते हैं, उसमें sankhya bhasma डाल के तब इस्तेमाल करते हैं। इसका इस्तेमाल करने से बहुत सारी बीमारियां दूर हो जाती हैं। malaria बुखार में, malaria बुखार में इसको दिया जाता है। किस चीज़ में मैं आपको बता देता हूँ। चिरैते का शरबत या गिलोय का शरबत, दोनों में से कोई एक शरबत लेके एक चम्मच चिरैते का शरबत या एक चम्मच गिलोय का शरबत, दोनों में से कोई एक लेके उसमें चौथाई चुटकी उसमें डाली जाती है भस्म और उसे खाया जाता है। तो उससे malaria जो बार बार आने वाला बुखार है, कपकपी दे के बुखार आता है, वो हमेशा के लिए दूर हो जाता है। गठिया से जो लोग परेशान हैं, चाहे वो रियूमेटिड arthritis हो चाहे ओस्टियो arthritis की शिकायत हो, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि अश्वगंधा की जड़ 50 ग्राम और तवासीर 50 ग्राम, जिसे बंसलोचन के नाम से भी जाना जाता है, दोनों को पीस के पाउडर बना ले। एक चम्मच पाउडर लेके उसमें चौथाई चुटकी आपने sankhya bhasma डालना है और एक चम्मच शहद मिलाना है और उसे सुबह शाम इस्तेमाल करने से गठिए से छुटकारा मिल जाता है। रक्त विकार, जिसमें हमारा खून साफ नहीं होता और त्वचा पे तरह तरह के रोग उत्पन्न हो जाते हैं, या मान लीजिए तरह तरह की बीमारियां हमें तंग करती है, तो उसमें गोरखमुंडी का शरबत बना के दो चम्मच गोरखमुंडी के शरबत में चौथाई चुटकी sankhya bhasma डाल के सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद चाटें। ऐसा करने से रक्त की शुद्धि हो जाती है और रक्त से जो आपको बीमारियां हो रही है दूषित रक्त के कारण, वो भी हमेशा के लिए दूर हो जाती है। जो लोग खांसी से परेशान रहते, सूखी खांसी या बलगमी खांसी, और आजकल खांसी भी कई तरह की है, जो एलर्जी वाली भी खांसी होती है, एलर्जी के कारण उनको खांसी तंग करती है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा गुल बनक्से का शरबत लेके तीन चम्मच गुल बनक्से के शरबत में चौथाई चुटकी sankhya bhasma मिला के सुबह शाम दिन में दो बार खाना खाने के बाद चाटने से खांसी में राहत मिलती है। दमे से जो रोगी परेशान है, उनको सांस बहुत तंग करता है, खांसी बहुत तंग करती है, ऐसे लोग अगर मुनक्का का बीज निकाल के फेंक दे और उसमें चौथाई चुटकी sankhya bhasma मिला के उसे निगल जाए और उसको निगल जाए, ऊपर से गाय का दूध गर्म पी जाए, तो उनको asthma में बहुत अच्छा लाभ मिलता है। facial paralysis या अधरंगवात की शिकायत जिन लोगों को तंग करती है, उन लोगों को कहना चाहूँगा अर्जुन की छाल पीस के पाउडर बना ले, एक चम्मच अर्जुन की छाल ले और उसमें चौथाई चुटकी मल भस्म, जिसे sankhya bhasma कहते हैं, वो मिला के एक चम्मच शहद में मिला के सुबह शाम चाटे। ऐसा करने से चेहरे का जो लकवा होता है, अधरंगवात की शिकायत दूर हो जाती है। नामर्दी में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जो पुरुष अपने साथी के साथ ठीक ढंग से संभोगी क्रिया नहीं बना पाते, उनको नामर्दी की शिकायत तंग करती है, उनको कहना चाहूँगा मुनक्का के दो पीस लेके उसमें से बीज निकाल के फेंक दे और उसमें चौथाई जो चुटकी बोलते हैं ना, sankhya bhasma मिला के और उसे निगल जाए, ऊपर से गाय का दूध गुनगुना पी जाए। ऐसा करने से नामर्दी की शिकायत दूर हो जाती है। कई बार क्या होता है, लोग बहुत अच्छा अच्छा खाते हैं मगर उनका शरीर बनता ही नहीं है, उनका हमेशा शरीर कमज़ोर बना रहता है। तो उनको कहना चाहूँगा कि आप इसका इस्तेमाल मुनक्का के बीज निकाल के फेंक दें और उसमें चौथाई चुटकी sankhya bhasma मिला के सुबह और शाम को दिन में दो बार इस्तेमाल करें और एक मुनक्का से ज़्यादा इस्तेमाल मत करें। एक मुनक्का सुबह, एक मुनक्का शाम को, ऐसा करें। ऐसा करने से आपकी पेट की पाचन अग्नि बढ़ जाएगी, जो आपकी आमाशय में, आंतड़ियों में रस का रिसाव, जिसे हम कहते हैं ना कि रस का रिसाव अच्छे से होगा, जिससे आपकी पाचन अग्नि बढ़ जाएगी और जो आप कुछ भी खाएंगे वो आपका खाया पिया लगेगा और सबसे बड़ी बात हमेशा लगता ही रहेगा। जिन लोगों के शरीर में खून की कमी है, जिसे हम anaemia कहते हैं, जिसे पांडु रोग के नाम से भी जाना जाता है, उनको कहना चाहूँगा आंवले का पाउडर लेके एक चम्मच आंवले के पाउडर में चौथाई चुटकी sankhya bhasma मिला के एक चम्मच शहद मिला के चाटने से बहुत जल्दी खून बढ़ने लग जाता है और शरीर में नया खून बनने से शरीर में ताकत भी बढ़ जाती है। जिन लोगों का लीवर ठीक ढंग से काम नहीं कर रहा है या लीवर की तिल्ली ठीक ढंग से काम नहीं कर रही, वो sankhya bhasma की चौथाई चुटकी sankhya bhasma कुटकी का पाउडर आधा चम्मच लेके उसमें मिला के एक चम्मच शहद मिला के अच्छे से सुबह खाली पेट और शाम को खाना खाने से आधा घंटा पहले चाटने से लीवर ठीक काम करने लग जाता है और लीवर भी ताकतवर बन जाता है। जो लोग छींकों से परेशान रहते हैं, जुकाम से परेशान रहते हैं, साइनस एलर्जी से परेशान रहते हैं, पुराने नज़ले से परेशान रहते हैं, उनके शरीर में हमेशा बुखार बुखार सब परेशान करता है, वो ठीक ढंग से किसी से नज़र मिला के बात नहीं कर पाते या ठीक ढंग से अपना काम नहीं कर पाते, उन लोगों को कहना चाहूँगा जूफा शरबत, दो चम्मच जूफा शरबत में चौथाई चुटकी sankhya bhasma मिला के आप सुबह शाम चाटना शुरू कर दें तो बहुत जल्द जुकाम, नज़ले, साइनस एलर्जी से आपको छुटकारा मिल जाएगा और आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाओगे। जिन लोगों का निमोनिया बिगड़ा हुआ है और पुराना निमोनिया बिगड़ा हुआ है, जिससे उनकी छाती फेफड़ों में हमेशा खरड़ खरड़ की आवाज़ आती है, हमेशा शरीर में बुखार सा बना रहता है और उनको सांस लेने में तकलीफ होती है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि मुनक्का एक पीस लेके उसका बीज निकाल के फेंक दे, उसमें चौथाई चुटकी आप मल भस्म मिला के आप चाटे, ऊपर से एक गिलास दूध लेके उसमें चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल के अच्छे से उबाले। उबल उबल के जब दूध मान के चलिए पौना गिलास रह जाए, उसको छान के उस दूध को ऊपर से पी जाए। ऐसा करने से आपके निमोनिया से आपको छुटकारा मिल जाएगा, आपके फेफड़े भी ताकतवर हो जाएंगे और पसली चलने की समस्या भी दूर हो जाएगी। जिन लोगों के बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, उनकी ग्रोथ अच्छे से नहीं हो रही है, या मान लीजिए बालों में सफ़ेदीपन ज़्यादा आ रही है, बालों में डैंड्रफ की शिकायत ज़्यादा बनी रहती है, ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा कि sankhya bhasma एक चम्मच शहद लेके चौथाई चुटकी sankhya bhasma मिला के सुबह शाम चाटना शुरू कर देने से बाल झड़ने बंद हो जाते हैं, बालों की ग्रोथ अच्छी होने लग जाती है, बालों में डैंड्रफ की शिकायत दूर हो जाती है और समय से पहले बाल सफ़ेद नहीं होते हैं। जिन लोगों के अंडकोश में पानी उतर गया या अंडकोश में किसी तरह का विकार उत्पन्न हो गया जिससे अंडकोश का आकार बढ़ गया है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि इसको एक चम्मच शहद में चौथाई चुटकी sankhya bhasma मिला के सुबह शाम चाटने से अंडकोश में जो पानी बढ़ गया है वो सूख जाएगा और सूजन खत्म हो जाएगी और आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाएंगे। जो लोग फलेरिया से परेशान है, पैर जो है उनका हाथी पांव हो गया जिसे एलिफेंटाइटिस के नाम से भी जाना जाता है या सलीपद रोग के नाम से भी जाना जाता है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आप मंजिष्ठ का शरबत लेके एक चम्मच मंजिष्ठ का शरबत ले, उसमें sankhya bhasma आप चौथाई चुटकी मिला के सुबह शाम लेना शुरू कर देंगे तो आपको हाथी पांव से छुटकारा मिल जाएगा। जिन लोगों को मंजिष्ठ का शरबत ना मिले कोई बात नहीं, आप एक पीस मुनक्का लेके उसका बीज निकाल के फेंक दे, उसमें चौथाई चुटकी मल भस्म जिसे हम sankhya bhasma कहते हैं वो मिला के आप इसका इस्तेमाल सुबह और शाम को करेंगे तो हाथी पांव की बीमारी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। sankhya bhasma के मैंने आपको इतने सारे फायदे बता दे तो इसका कुछ नुकसान है वो भी बताया। तो ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में इसका इस्तेमाल मत करें, ये आपको नुकसान पहुंचा सकता है, पेट में गर्मी पहुंचा सकता है। कई कंपनियां इसका इंजेक्शन भी बनाती है, मल इंजेक्शन के नाम से, संख्या इंजेक्शन के नाम से या अन्य नाम थोड़ा बदल बदल के बनाती हैं, तो इंजेक्शन के रूप में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, उसमें भी कोई बुराई नहीं है, मगर इंजेक्शन का भी ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल मत करें, वरना ये पेट में गर्मी उठा देगा और आपको परेशान कर देगा। जो पित्त प्रकृति के व्यक्ति हैं वो इसका इस्तेमाल गुलकंद में डालकर ही करें, वैसे इसका इस्तेमाल मत करें। और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और एक ख़ास बात बताना चाहूँगा, किसी कंपनी का, जिस कंपनी पे आपको भरोसा है उस कंपनी का ही sankhya bhasma खरीदें। लोकल ऐसे sankhya bhasma का इस्तेमाल मत करें, ना ही sankhya bhasma अपने घर में बनाएं। कई लोग कहते हैं ना जी हम sankhya bhasma घर में बना के इस्तेमाल कर लेंगे, तो ऐसा मत करें, ऐसा करने से ये प्राणघातक साबित हो सकता है। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।